वैसे तो प्रेगनेंसी में ढेरों सारे अंगों में दर्द रहना, हार्ट में पेन होना, ये आखिर किसके संकेत होते हैं? हे गाइस, अगर सेम आपका ये सवाल है, प्रेगनेंसी के दौरान आप चीज़ों को एक्सपीरियंस कर रही हैं जो बिल्कुल पेनफुल है, आखिर शरीर के किसी भी एक अंग या दो अंग या इससे ज़्यादा बॉडी पार्ट में अगर दर्द है तो किसी न किसी चीज़ का संकेत हमेशा से माना गया है। ओल्ड वाइफ जो चीज़ें बताती हैं शरीर के अंगों में पेन से रिलेटेड, वो कंफर्म सच होती है। कौन-कौन सी बातें सच होने वाली है और आपके किस शरीर के अंग में दर्द है, इसका क्या सीधा का सीधा मतलब निकलता है, उस पूरी जानकारी को इस वीडियो में आपके बताई जाएगी, जिससे वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिएगा। चार मिनट के आसपास में मैं कोशिश करूंगी कि इस वीडियो को फिनिश किया जाए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं गाइज। मैं हूं आप सबके साथ श्वेता और आप देख रहे हैं प्राइम मॉम चैनल। पहली बार अगर आए इस चैनल पे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, चैनल को, वीडियो को भी आप लाइक कर दीजिए। यहाँ बात करते हैं दर्द से रिलेटेड। हालांकि वैसे बहुत सारे बॉडी पार्ट में दर्द रहना, इसका डायरेक्टली कनेक्शन हमारे शरीर में हार्मोन्स की वजह से है। एक महिला का शरीर प्रेगनेंसी की जर्नी के अंदर बहुत सारे कार्य कर रहा होता है, यानी कि जैसे कि बच्चे का भरण पोषण करना, और आपके शरीर में इतने सारे बदलाव नजर आते हैं। इन बदलाव को लेकर आप एक चीज़ ज़रूर समझिएगा, अगर प्रेगनेंसी का कोई भी लक्षण दिखे ना तो इसका सीधा-सीधा कनेक्शन है कि आपका बच्चा बिल्कुल स्वस्थ है और हेल्दी बेबी है, घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर प्रेगनेंसी में कोई भी प्रॉब्लम बच्चे को होती है, जिस वजह से इसका भी इशारा आपको मिल जाता है, और वो चीज़ें हैं कि आपको पेट में तेज़-तेज़ दर्द आने लगती है। जैसे कि अगर आपको ब्लीडिंग की समस्या है या बच्चे, बच्चे से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है या उसके ग्रोथ से भी आ, कह सकते हैं समस्या है, कुछ भी, भगवान न करे ऐसा किसी के साथ हो, लेकिन कुछ भी है ना तो पेट में बहुत तेज़ तेज़ दर्द होगी, आप बीमार हो जाओगे, बुखार सा लग जाएगा। और अगर बच्चे की हलचल है ना, बेबी किक्स, वो आनी बंद हो जाती है अगर बच्चे को कुछ भी होती है तो। तो ये ध्यान में रखिएगा। और तेज़ तेज़ पेट में इतना दर्द होगा कि आप कुछ भी नहीं कर पाओगे, सीधा आप डॉक्टर के पास जाओगे। ऐसे भी जाना चाहिए तो वहाँ जाकर सिचुएशन पता चलेगी। लेकिन हाँ, अगर आपको नॉर्मल पेट में दर्द है, पैरों में दर्द है, गर्दन में, हाथ में, कमर में, तो ये सब कुछ ठीक है, ये एक हेल्दी प्रेगनेंसी का साइन है। आपका बच्चा स्वस्थ है और वो डे बाय डे उसकी ग्रोथ हो रही है, वो बड़ा होते जा रहा है, जिस वजह से आपके शरीर में ये बदलाव नजर आ रहे हैं। बच्चों की हलचल से रिलेटेड बहुत सारे मिथ है। कुछ बच्चे तीसरे महीने में हलचल करते हैं, कुछ चौथे महीने में, कुछ बच्चे पांचवें महीने, लास्ट पच्चीस वीक तक करते हैं।
मदर्स को क्या करना होता है, काउंट करना होता है अपने फिंगर्स पे कि एक दिन में बच्चे कितनी बार हलचल कर रहे हैं। मिनिमम 3, 4 या 5 बार करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा 15 से 20 बार करते हैं। तो आप आसानी से इसे कैलकुलेट कर सकती हैं। और ये मैं करने के लिए इसलिए बता रही हूँ जिससे आपकी प्रेगनेंसी हेल्दी होगी और आप चीज़ों को बहुत आसानी से समझोगे। और शरीर के किसी भी अंग में अगर आपको दर्द है तो आप हल्का सा तेल वहाँ पे मसाज कर सकती हैं, जिससे आपको ज़रूर आराम मिलेगा। और एक और नुस्खा बताऊं जिससे आपके दर्द पूरे ठीक हो जाएंगे। इसका एक और एक ही कारण है, वो आपकी डिलीवरी। डिलीवरी होने के 2, 4 या 5 दिन के बाद जितने भी शरीर में पेन होते हैं ना, वो सब कुछ ठीक हो जाते हैं। मिलती हूँ गाइस आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. तब तक के लिए bye bye and take care.